Hello everyone, welcome to CENTUM Academy YouTube channel, जहां पे हम आपके लिए लेके आते हैं हर दिन एक नया सवाल। तो आज का सवाल है दोस्तों सर्कल्स के ऊपर। जी हाँ, सर्कल्स के ऊपर, जो कि एक बहुत ही बेसिक चैप्टर है conic सेक्शंस का। तो आइए दोस्तों पढ़ते हैं इस सवाल को। Let W1 and W2 denote the circles. तो यहाँ पे आपको W1 और W2 नाम से दो सर्कल्स दिए गए हैं। And let m be the smallest positive value of a for which the line y equal to ax contains the center of a circle that is externally tangent to W. तो basically तो हमारे पास एक लाइन है y equal to ax which basically contains the center of which circle? The circle which is externally tangent to W2 and internally tangent to W1. तो जी हाँ, ये जो सर्कल है जिसका centre y equal to ax पे लाई कर रहा है, वो सर्कल एक्सटर्नली टच कर रहा है W2 को और इंटरनली टच कर रहा है W1 को। And given that m square is equal to p by q, where p and q are relatively prime integers, find the value of p plus q. तो आइए दोस्तों सबसे पहले तो देखते हैं कि इन गिवन सर्कल्स W1 and W2 का सेंटर और रेडियस क्या-क्या होगा। तो आइए सो सबसे पहले बात करेंगे W1 की। तो W1 का जो सेंटर होगा दोस्तों, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि this is 2g and this is 2f, और सेंटर होता है माइनस जी माइनस एफ पे। तो कह सकते हैं क्या कि सेंटर होगा माइनस फाइव कॉमा ट्वेल्व पे। जी हाँ, और आइए देखते हैं इसका रेडियस क्या होगा। तो रेडियस को दर्शाते हैं आर वन से, तो रेडियस होगा under root of g square which is five square plus f square minus of the constant. तो माइनस होगा minus of minus eighty seven which will become, तो दोस्तों सिंप्लीफिकेशन पे ये बन जाएगा आपका under root of 169 plus 87 which comes out to be under root of 256। तो दोस्तों आपका जो रेडियस ऑफ W1 circle है वो बन के आएगा 16। इसी प्रकार से जल्दी जल्दी हम लोग सर्कल W2 का भी सेंटर और रेडियस निकाल लेते हैं। सो W2 का जो सेंटर होगा दोस्तों, पहले तो हम लोग इनको नाम भी दे देते हैं, इनको सेंटर C1 बुलाते हैं और W2 के सेंटर को हम आइए C2 बुलाते हैं। तो W2 का सेंटर होगा फाइव कॉमा ट्वेल्व पे, और देखते हैं रेडियस कितनी होगी। रेडियस होगी under root of five square plus twelve square minus one fifty three. जी हाँ, ये बन के आ जाएगा under root of sixteen which is actually radius of four. So R two की वैल्यू यहाँ पे 4 होगी। ओके, तो अब मानते हैं जिस सर्कल का सेंटर हमें y equal to A x पे रखना है, आइए इस सेंटर को हम नाम देते हैं C। तो दोस्तों यहाँ पे सिनेरियो को एक बार रफली ड्रॉ कर लेते हैं। तो मान लीजिए ये है हमारा कोऑर्डिनेट एक्सिस, तो जो W1 सर्कल है उसकी सेंटर है minus five comma minus twelve पे और ये काफ़ी बड़ा सर्कल है दोस्तों। आज जैसा कि आप देख पा रहे होगे कि इसकी रेडियस है 16। तो अगर मैं इसको रफली ड्रॉ करूं तो कुछ सर्कल इस प्रकार से आपको दिखेगा। एक रफ एस्टिमेशन है दोस्तों, मैं एग्जैक्टली नहीं ड्रॉ कर रहा हूं। तो ये है हमारा मान लीजिए W1 circle, this is our W1 circle. और जो W2 सर्कल है दोस्तों वो काफ़ी छोटा सा सर्कल है जिसकी रेडियस है 4 और उसकी सेंटर है फाइव कॉमा ट्वेल्व। और जो दूसरा सर्कल है वो कंप्लीटली लाई करेगा within this circle, within this white circle. तो ये आप छोटू सा सर्कल देख पा रहे होंगे यहाँ पे, ये है हमारा W2 सर्कल। जी हाँ, अब दोस्तों हमें एक ऐसा सर्कल निकालना है जिसका सेंटर इस प्रकार से लाई कर रहा हो कि वो सर्कल बेसिकली W1 को इंटरनली टच कर रहा है और W2 को एक्सटर्नली टच कर रहा है। तो रफ तौर पे अगर मैं ऐसे कुछ सर्कल को बनाऊं तो दोस्तों वो कुछ इस प्रकार से दिखेगा। ठीक है, तो ये ब्लू वाली सर्कल की जो सेंटर है इसे हम मान रहे हैं सी। सो दोस्तों ये तो महज एक ही सर्कल हुआ, बट ऐसे बहुत सारे सर्कल पॉसिबल हैं। आइए देखते हैं इस सवाल के सॉल्यूशन के थ्रू। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि जो हमारा ब्लू सर्कल है उसका सेंटर अगर सी है और हमारा सर्कल ऑफ W1 C1 है दोस्तों, तो क्या मैं कह सकता हूं C C one is equal to R one minus R, जहां पे R is the radius of the blue circle, radius of the blue circle. आइए सर्कल को W3 के नाम से दर्शाते हैं। और इतना ही नहीं, सी सी टू जो होगा वो होगा R plus R two. जी हाँ, R plus R two, isn't it? So the distance between the center of W1 and the center of W3 will be R1 minus R, जहां R1 is the radius of W1 and R is the radius of W3. और वहीं पे CC2, the distance between the center of W2 and W3 will be R plus R2, R being the radius of W3 and R2 being the radius of W2. तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम इनको जोड़ें C C one plus C C two, तो R हमारा कट जाता है, R हमारा कट जाता है और ये जो वैल्यू होती है वो हो जाएगी 16 प्लस 4, क्योंकि R1 की वैल्यू 16 है और R2 की वैल्यू 4 है। तो दोस्तों इसका कहने का क्या मतलब है, इसको अगर आप लोकस कंडीशन की तरह देखें तो ये कुछ लोकस ऑफ एन इलिप्स की तरह दिखता है, जहां पे एक इलिप्स के लोकस में हम लोगों ने देखा है कि ellipse is defined as locus of such points whose sum of distances from two fixed points, जी हाँ, sum of distances from two fixed points which are called the foci is a constant. तो यहाँ भी कुछ इसी प्रकार से हो रहा है C के साथ। तो C इस प्रकार से मूव कर रहा है कि the sum of its distance of C from C1 and C2 is coming out to be a constant. जी हाँ, तो ये जो कांस्टेंट होता है ये होता है the length of the major axis. जी हाँ, the length of the major axis of the ellipse.
तो major axis of the ellipse की वैल्यू होगी यहाँ पे 20। So C lies on an ellipse. तो दोस्तों C lies on an ellipse जिसकी मेजर एक्सिस की वैल्यू होगी 20, मेजर एक्सिस का लेंथ होगा 20। तो आइए देखते हैं, आगे जानते हैं एलिप्स के बारे में। दूसरी ये बात मैं यहाँ पे दोस्तों आप बता सकता हूँ कि अगर C1 और C2 उस एलिप्स का फोसाई है तो उसका जो सेंटर होगा, तो ये जो एलिप्स है, ये एलिप्स है जिसको मैं E मानता हूँ, तो the centre of the ellipse will be the mid point of the two foci. The centre of the ellipse will be the mid point of the two foci. तो यहाँ पे मिड पॉइंट क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे मिड पॉइंट होगा 5 minus five by two and 12 plus twelve by two. जी हाँ, इन दोनों को ऐड करके डिवाइडेड बाय 2 करना है हमें। तो आइए देखते हैं सेंटर की वैल्यू क्या होगी। सेंटर का जो कोऑर्डिनेट क्या होगा, सेंटर का कोऑर्डिनेट होगा 5 minus five by two and 12 plus twelve by two, जिसकी वैल्यू आती है जीरो कॉमा ट्वेल्व। तो ये एक ऐसा एलिप्स है जहां पे सेंटर लाई करता है आपका जीरो कॉमा ट्वेल्व पे। Length of the major axis है 2, दैट मीन्स क्या मैं कह सकता हूं उस एलिप्स का जो ए होगा वो होगा 10। जी हाँ दोस्तों, अब पता करते हैं उस एलिप्स की एसेंट्रिसिटी क्या होगी, क्योंकि मुझे सेमी माइनर एक्सिस का भी लेंथ जानना है। तो दोस्तों यहाँ पे जो टू ए ई होगा, which is the distance between the two foci, that is clearly coming out to be 10, और टू ए हमारा 20 है तो ई की वैल्यू हो जाएगी ten by twenty which is half. जी हाँ, उस एलिप्स का एसेंट्रिसिटी हो जाएगा हाफ। तो आइए बी स्क्वायर की वैल्यू निकालते हैं। बी स्क्वायर होगा A square 1 minus E square. जी हाँ, B square is A square 1 minus E square, this will give you 75। तो दोस्तों जो फाइनली हमारा सी होगा, the C lies on an ellipse whose equation will look like this, x square by 100 plus y minus 12 the whole square by 75। Y minus 12 क्यों किया हमने? क्योंकि जो सेंटर था एलिप्स का दोस्तों वो जीरो कॉमा ट्वेल्व पे था। So this is the case of a shifted ellipse. ये ऐसा एलिप्स है जो कि शिफ्टेड है, however the major axis and the minor axis are still parallel to the coordinate axis. तो जिसको हम लोग शिफ्टेड एलिप्स कहते हैं दोस्तों। अब, अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे इस एलिप्स को मैं आपके लिए जियोजेब्रा में दिखा देता हूं। आइए चलते हैं जियोजेब्रा की ओर। तो दोस्तों आइए इस सिनेरियो को जियोजेब्रा पे एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास जो एलिप्स बन के आएगा वो कुछ इस प्रकार से दिखेगा, x square by hundred plus y minus twelve the whole square upon seventy five equal to one.
जी हाँ दोस्तों, this is going to be a shifted ellipse. आपको दिख रहा होगा एक बड़ा सा एलिप्स यहाँ पे बन के आ रहा है। मुझे थोड़ा सा जूम आउट करना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर हम चाहते हैं y equal to a x should pass through c and a which is a positive integer should be as less as possible, तो दोस्तों y equal to ax must be a tangent to this ellipse. जी हाँ दोस्तों, वो कुछ इस प्रकार से होना चाहिए। जी हाँ, so that the value of m which is directly dependent on this angle theta, tan of this angle theta will be your value of a. So दोस्तों वो वैल्यू कम से कम होनी चाहिए, तो इसीलिए हमारा y equal to ax line अगर a की वैल्यू सबसे कम रखना चाहता है तो उसे इस एलिप्स के ऊपर टेंजेंट होना ही पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आशा करता हूँ जियोजेब्रा से आपको समझ में आ गया होगा कि मुझे जो लाइन चाहिए y equal to a x, वो एक लाइन ऐसी होनी चाहिए जो कि ओरिजिन से पास करे ऑफ कोर्स, और वो इस एलिप्स पे टेंजेंट हो। तो ऐसे एलिप्स पे जो टेंजेंट का इक्वेशन होता है, the equation of the tangent to such an ellipse is given by y minus twelve is equal to m x plus minus under root of a square m square. A square है आपका 100, m square plus b square, b square is 75। जी हाँ, तो बी स्क्वायर की वैल्यू 75 है। अब दोस्तों यहाँ पे हमें m की वैल्यू किसी प्रकार से चाहिए जो कि हमारी a की वैल्यू होगी। जी हाँ, m के वैल्यू के बिना हम a की वैल्यू नहीं निकाल पाएंगे। M की वैल्यू निकालने के लिए दोस्तों हम यहाँ क्या करेंगे, क्योंकि ये ओरिजिन से पास कर रहा है, this must satisfy the tangent, this must satisfy the tangent. तो अगर x की वैल्यू और y की वैल्यू अगर हम जीरो रख दें तो हमें मिलेगा कुछ इस प्रकार से under root of hundred m square plus seventy five. जी हाँ दोस्तों, आइए इसको स्क्वायर कर लेते हैं। स्क्वायर करने पे मिलेगा हमें 144 is equal to hundred m square plus seventy five, which means hundred m square is equal to sixty nine. That means m square is sixty nine upon hundred. जी हाँ दोस्तों, m स्क्वायर की वैल्यू अब आ चुकी है। और दोस्तों आप देख पा रहे होगे कि ये हमारा p बाई क्यू बनने वाला है, क्योंकि 100 और 69 को प्राइम्स हैं। जी हाँ, तो अब हमें निकालना है p प्लस क्यू की वैल्यू। P प्लस पी की वैल्यू हो जाएगी 100 plus 69 which is 169 and this is the answer to this question दोस्तों। तो जो हमारा a वैल्यू था वो हमें एक्चुअली नहीं चाहिए था, हमें m की वैल्यू इस्तेमाल करनी थी। तो m का जो स्क्वायर होगा वो होगा 69 by hundred which is actually p by q. So p plus q becomes 169। So आशा करता हूं इस क्वेश्चन के माध्यम से आपको एलिप्स के इक्वेशन ऑफ द टेंजेंट्स को रिवाइज करने में सहायता मिली होगी। Thank you so much for watching. Stay safe, stay healthy.